आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है एक polypeptide है जिसका कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करने पे हमारे पास तीन अमीनो एसिड्स मिलते हैं। तो ये पूछ रहा है कि उस polypeptide की सीक्वेंस कितनी सीक्वेंस पॉसिबल है। चलिए देखते हैं हम polypeptide क्या होता है और किस तरीके से इसकी सीक्वेंस को चेंज कर सकते हैं। हम देखिए हमारे पास कोई एक जनरल अमीनो एसिड मान लेते हैं N H two C H R C O H. अब दूसरा एक अमीनो एसिड मान लेते हैं, इसको मान लेते हैं ए अमीनो एसिड, दूसरा एक बी अमीनो एसिड मान लेते हैं हम, क्या होता है N H two C H R dash C double bond O H. अब देखिए हमारे पास दो सीक्वेंस हो सकती है, एक तो ए बी हो सकता है और एक बी ए हो सकता है। अब ए बी होगा, अगर ए और बी माने तो इसका ओ एच निकलेगा और यहाँ से क्या निकलेगा, एच निकलेगा, और हमारे पास एक polypeptide चेन मिलेगी। तो हमारे पास ये ए बी आएगा। ये सीक्वेंस किस तरीके की आएगी देखिए, C H R C double bond O N H C H R dash C double bond O H, हमारे पास इस तरीके का है। अगर हम बी ए लेते तो हमारे पास क्या होता है, इसका ओ एच निकलता और इससे एच निकलता, तो हमारे पास बी ए लेते तो हमारे पास क्या आता है, N H two C H R dash C double bond O N H C H R C double bond O H, हमारे पास ये सीक्वेंस आती। अब ये ए बी और बी ए क्या है, अलग अलग है, तो हमारे पास क्या हुआ, ए बी और बी ए अलग अलग है। तो हमारे पास जो polypeptide दिया गया था उसके अंदर कितने निकले थे, तीन अमीनो एसिड्स निकल रहे थे। तो हमारे पास कितने अमीनो एसिड्स आ गए, मान लिए ए बी सी, हमारे पास तीन अमीनो एसिड्स आ गए। अब हम तीन अमीनो एसिड्स को किस तरीके की सीक्वेंस में अरेंज कर सकते हैं, हम इस तरीके से कर सकते हैं, ए बी सी कर सकते हैं, ए सी बी कर सकते हैं, बी ए सी कर सकते हैं, बी सी ए कर सकते हैं। इसी तरीके से हम किसमें कर सकते हैं, सी ए बी कर सकते हैं और सी बी ए कर सकते हैं। तो हमारे पास टोटल कितनी सीक्वेंस आ सकती है इस तरीके से, हम इस तरीके इस अमीनो एसिड्स को, तीन अमीनो एसिड्स को सिक्स सीक्वेंस में कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास ए बी और बी ए अलग अलग आ रहे हैं। देखिए हमने ये प्रूव कर दिया कि जैसे बी सी और सी बी अलग अलग हैं, तो हमारे पास ये क्या हो गया, ये डिफरेंट हो गया, ये डिफरेंट लिंकेज हो गई। तो हमारे पास कितनी आ रही है, तीन अमीनो एसिड से सिक्स सीक्वेंस आ रही है, क्योंकि हमारे पास ए बी और बी ए अलग अलग आते हैं, मतलब इसको रिवर्स करते हैं अमीनो एसिड्स को, तो हमारे पास सीक्वेंस चेंज हो जाती है। इस वजह से क्या है, तीन अमीनो एसिड्स को हम सिक्स सीक्वेंस में अरेंज कर सकते हैं। तो ऑप्शन कितना, option three is the right answer. Thank you friends.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।